Hello friends, welcome to easy notes for your online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि जो नेक्स्ट एग्जाम है यूजीसी नेट का वो आने वाला है। ऐसे में जो यूजीसी नेट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है पेपर वन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ से आपको पता चलता है कि किस तरीके का एग्जाम का पैटर्न आपके एग्जाम में आने वाला है, किस तरीके के क्वेश्चंस आपको फेस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, जल्दी से सब लोग लाइव आ जाइए और यहाँ पे क्वेश्चन के आंसर भी बताते जाइएगा। आप सबसे रिक्वेस्ट है क्योंकि टाइम कम बचा है, एग्जाम आने वाला है। स्टार्ट करते हैं 12 दिसंबर 2023 का शिफ्ट टू का ये क्वेश्चन पेपर। कुछ क्वेश्चंस मैंने यहाँ करवा दिए थे, जैसा कि आपको मैंने पहले ही कहा है, डेटा इंटरप्रिटेशन और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चंस के लिए मैं अलग से वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करूंगी, जहां पे सिर्फ और सिर्फ डीआई और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन होगा। थ्योरी के क्वेश्चंस हम लोग स्टार्ट कर चुके थे, तो ये आपके सामने है। ये पूरी पीडीएफ आप सभी को मिलने वाली है, तो उसके लिए आपको हमारी Website पर जाना होगा और Website पर से यहाँ ये जो जितनी पीडीएफ है ये आप लोग कलेक्ट कर सकते हो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर भी मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये सारे क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं 12 दिसंबर को शिफ्ट टू में। कुछ क्वेश्चंस मैं करवा चुकी हूँ, तो चलते हैं आगे के क्वेश्चंस पे। सबको ऑडियो विजुअल क्लियर है या नहीं एक बार कंफर्म भी कर दीजिए, और जिनके भी प्रॉपर नहीं दिख रहा है वो वीडियो की क्वालिटी को इन्हेंस भी कर ले। तो चलिए, यहाँ तक हमने क्वेश्चन को आपको करवाया था, जहां हमने यहाँ पे लिखा था कि नेक्स्ट क्वेश्चन कराएंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। इस क्वेश्चन में क्या था कि अगर हम स्कूल को 72 लिखते हैं, कॉलेज को लिख, तो कॉलेज को किस तरीके से लिखेंगे, इस तरीके का एक क्वेश्चन आपके सामने रीजनिंग वाला आपको देखने को मिला। कैसे सॉल्व करना था इस क्वेश्चन को? इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए स्कूल का यहाँ पे अल्फ़ाबेट आपको काउंट करना है। अल्फ़ाबेट काउंट करेंगे तो कितना निकलेगा आपका, ध्यान से देखिए, स्क्रीन पे देखिएगा, ये जो अल्फ़ाबेट है आपकी सारे काउंट करेंगे 72। सेम ऐसे ही जो कॉलेज है उसके सारे अल्फ़ाबेट को काउंट करेंगे उनके नंबर वाइज, तो यहाँ पर सही आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर सी 59। जब ऐसी कोई सीरीज आती है या जहाँ पे लिखा जाए कि आपको कोडिंग करनी है, वहाँ पे आपको इस तरीके के क्वेश्चन से सॉल्व करना होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25, मानसिक संक्रिया की सहचार्यवाद सिद्धांत के अनुसार कौन सा नियम यह बताता है कि एक विचार से दूसरा विचार जो है वो उत्पन्न होता है, क्योंकि अतीत में वे या तो समय या स्थान के पदों में एक साथ घटित होते हैं। Law of partial activity, law of proximity, law of mental set, law of contiguity. तो सही आंसर क्वेश्चन नंबर 25 जल्दी से कमेंट करेंगे।
सही आंसर है option number D. D answer सही होगा कि बी आंसर सही होगा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, बट यहाँ पे मत जाइएगा। मानसिक संक्रिया के सहचार्यवाद सिद्धांत के अनुसार लॉ ऑफ प्रॉक्सिमिटी, लेकिन यहाँ संसक्ति का नियम बता रहा है, यहाँ पे ये थोड़ा सा ऑप्शन जो है ये गलत है, इसको जरा ध्यान से देखिएगा। तो सही आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का, जरा आप लोग भी कमेंट करके बताएं। जब कोई चीज अतीत में या वो या तो समय या स्थान के पदों में एक साथ कोई चीज घटित होती है तो उसे हम कहते हैं लॉ ऑफ कंटिग्विटी, यानी संसद संसक्ति का नियम कहते हैं। जबकि समीपता का नियम जो है, जो कि गेस्टाल्ट की साइकोलॉजी में दिया गया था, किसमें? गेस्टाल्ट की साइकोलॉजी में दिया गया था, ठीक है। तो वो कौन सा है? लॉ ऑफ प्रॉक्सिमिटी, समीपता का सिद्धांत। तो ये लॉ ऑफ अप्रॉक्सिमिटी नहीं, लॉ ऑफ कंटिग्विटी होगा। ध्यान से इस क्वेश्चन को थोड़ा सा समझ लीजिएगा, क्योंकि थोड़ा सा यहाँ पे आई थिंक ऑप्शन में गलत लिखा हुआ है, इसको आप सही कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 26, तो क्वेश्चन नंबर 26 है कि अधिगम का मूल्यांकन अधिगम में वृद्धि करने के लिए, क्वेश्चन नंबर 26 लिखा है कि assessment of learning is based on constructive feedback to enhance learning. दूसरा है statement, the goal of assessment of learning is to provide summative grades at the end of learning process. Statement कौन सा सही है? दोनों सही है, दोनों गलत है, एक सही है या दोनों या दूसरा गलत है, क्या होगा इसका सही आंसर? असेसमेंट ऑफ लर्निंग से जुड़ा हुआ क्वेश्चन, तो सही आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर वन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अधिगम के लिए मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है? अधिगम के लिए यानी अगर हम कोई लर्निंग कर रहे हैं तो उसमें हम इवैल्यूएशन करते हैं, तो उसका क्या मतलब होता है कि यहाँ पर आपने जो चीज़ सीखी वो प्रॉपर सीखा या नहीं सीखा, जो हमारा लर्निंग का जो गोल है उसको अचीव किया या नहीं किया। तो अधिगम के लिए मूल्यांकन का उद्देश्य अधिगम के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए शिक्षक और छात्र दोनों के बाद कितना हमने कोई चीज सीखी, कितना हमने पहले से प्रोग्रेस किया, उसके बारे में प्रतिक्रिया प्रदान करना है। मूल्यांकन छात्र के अधिगम के अंतराल को करता है जो उनके अधिगम को कायम रखने या संशोधित करने के लिए आवश्यक होता है। अधिगम का मूल्यांकन अधिगम में वृद्धि करने के लिए रचनात्मक प्रतिपुष्टि पे यानी फॉर्मेटिव प्रतिपुष्टि फीडबैक पर आधारित होता है। मूल्यांकन अधिगम की प्रक्रिया के दौरान डेटा को एकत्र करता है। कोई कक्षा छात्र के ज्ञान कौशल को निर्धारित करने के लिए अध्ययन की एक इकाई के माध्यम से आगे बढ़ती है, जिसमें अधिगम के अंतराल भी सम्मिलित होते हैं। तो यहाँ पर आपका जो असेसमेंट ऑफ लर्निंग है उससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, प्रत्येक संचार में सामग्री और संबंध दोनों के तत्व शामिल होते हैं। एक क्वेश्चन आपके सामने, every communication contain element of both content and relationship. Statement number 2, eye behaviour does not provide meta communicative cues. कौन सी यूनिट से है ये वाला क्वेश्चन? कम्युनिकेशन से ये क्वेश्चन आपके सामने। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। इसकी डिटेल पढ़ना बहुत जरूरी है, ये क्या होता है, मेटा कम्युनिकेशन क्या चीज है, ये पूरी डिटेल आपके सामने। मेटा कम्युनिकेशन एक माध्यमिक अभिव्यक्ति है जो आप मौखिक रूप से जो कर रहे हैं उसका समर्थन करती है या उसका विरोध करती है। दूसरे शब्द में गैर मौखिक संदेश है जो आप किसी के साथ बातचीत करते समय भेजते हैं। मेटा कम्युनिकेशन की प्रक्रिया में कुछ चीजें शामिल हैं जिसमें आपकी बॉडी लैंग्वेज यानी शरीर की भाषा, जेस्चर हो गया, टोन हो गया, स्वरोच्चारण हो गया, आंख की हाव भाव हो गया, पर्सनल स्पेस, गैर मौखिक यानी नॉन वर्बल। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक सही है कि प्रत्येक संचार में सामग्री और संबंध दोनों के तत्व शामिल होते हैं। दूसरा कि आंखों का व्यवहार मेटा कम्युनिकेटिव संकेत प्रदान नहीं करता है, गलत है, क्योंकि इसमें आंखों का इशारा, आंखों का व्यवहार भी शामिल होता है। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन है meta communication. Question number 28, सर्वेक्षण अनुसंधान में उत्तरदाता द्वारा प्रश्न की विषय वस्तु से स्वतंत्र पूर्वानुमेय तरीकों से उत्तर देने की जो प्रवृत्ति है उसे क्या कहते हैं? Experimental bias, measurement bias, response bias या psychosocial effect. Option number C response bias, यानी सर्वेक्षण अनुसंधान में उत्तरकर्ता द्वारा प्रश्न की विषय वस्तु से स्वतंत्र पूर्वानुमेय तरीकों से उत्तर देने की प्रवृत्ति रिस्पॉन्स यानी प्रत्युत्तर संबंधी पूर्वाग्रह कहलाती है। उसके अलावा आपको इन सब के बारे में भी पढ़ना है, चाहे वो एक्सपेरिमेंटल बायस हो, मेजरमेंट बायस हो, साइको सोशल इफेक्ट हो, क्योंकि अब इनसे भी जुड़े क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 29, ध्वनि शाश्वत है क्योंकि ये श्रव्य है। लॉजिकल रीजनिंग का ये क्वेश्चन। ध्वनि शाश्वत है क्योंकि ये श्रव्य है, भारतीय शास्त्रीय न्याय मत के अनुसार यह युक्ति दोषपूर्ण है। ध्वनि शाश्वत है क्योंकि यह श्रव्य है, इस युक्ति में मध्य पद अति व्याप्त है। कौन सा स्टेटमेंट सही होगा इस क्वेश्चन का? असर्शन रीजन है ये वाले।
क्वेश्चन नंबर 29 देखते हैं सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही है, यानी कि ए सही है लेकिन दूसरा नहीं। ध्वनि शाश्वत है क्योंकि वह श्रव्य है। भारतीय शास्त्रीय न्याय मत के अनुसार यह युक्ति कैसी है? दोषपूर्ण है। यह एक साधना की गिरावट का या संकीर्ण मध्य अवधि की गिरावट का एक उदाहरण है। ध्वनि शाश्वत होती है क्योंकि वह श्रव्य है। इस युक्ति में मध्य पद अति व्याप्त है। यह तर्क सही नहीं है, ऐसा इसलिए क्योंकि तर्क में मध्य पद कौन सा है? मिडिल टर्म श्रव्य, एक समानता या अस्पष्टता पर आधारित है। Question number 30, identify the type of longitudinal studies from the following. Longitudinal के स्टार्टिंग में ही आप देख सकते हो क्या लगा है, लॉन्ग लगा हुआ है। लॉन्ग का मतलब जो लंबे समय तक चलने वाली रिसर्च होती है, लंबी स्टडी। तो इसमें से आपको बताना है कि जो लंबे समय तक जिस पे हम स्टडी कर सकते हैं वो कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 30 आपके सामने, option number number B, option number C या ऑप्शन नंबर डी। जो लंबे समय तक चली अनुदैर्ध्य अध्ययनों के प्रकार, तो सही आंसर है option number D, A C and D, यानी कि trend studies, option number C panel studies, option number D prospective studies. अब ये क्या है? एक अनुदैर्ध्य अध्ययन एक शोध पद्धति है जिसमें समयावधि में एक ही चर, उदाहरण के लिए चाहे लोगों का समूह हो, को बार-बार अवलोकन किया जाता है। समय-समय पर अवलोकन एक ऑनलाइन सर्वेक्षण के रूप में भी किया जा सकता है। समयावधि में यानी एक, एक टाइम ड्यूरेशन में जो व्यवहार है या रुझान है या जो रुचि है उसके बदलने की चीजों को देखा जाता है, समझा जाता है। प्रवृत्ति अध्ययन जिसे हम कहते हैं ट्रेंड स्टडीज, ये एक ऐसा अध्ययन है जिसमें हम ऐसे लोगों का अध्ययन करते हैं जो समय-समय के साथ एक ही प्रवृत्ति को साझा करते हैं। पैनल जो स्टडी हो गई वो कैसी हो गई? इसमें क्या है, लोगों के एक ही समूह का अध्ययन किया जाता है। यदि आप कोई भिन्न नमूना चुनते हैं तो व्यक्तिगत प्राथमिकताओं में भिन्नता आपके परिणामों को खराब कर सकती है। भविष्य, भविष्य लक्ष्य अध्ययन, इस अध्ययन में समय के साथ व्यक्तियों का अनुकरण किया जाता है, उनकी विशेषताओं या परिस्थितियों में बदलाव के अनुसार उनके बारे में डेटा एकत्र किया जाता है। जन्म समूह अध्ययन भविष्य, भविष्य लक्ष्य अध्ययन का एक उदाहरण है कि कौन सा जन्म समूह अध्ययन। क्वेश्चन नंबर 31, प्रदत्त दो संख्याओं का अनुपात कितना है? 7 और 3। प्रत्येक संख्या में 2 जोड़ा जाए तो उनका अनुपात हो जाता है 2 1। इन संख्याओं का योग यानी इन संख्याओं को अगर हम मिला दें, कौन संख्या, इन दोनों संख्याओं को जब हम मिला दें तो इनका योग क्या होगा, ये क्वेश्चन पूछा गया है।
चलिए कोई बात नहीं, दिखाते हैं इसका सही आंसर। सबसे पहले इन्होंने कहा हमें संख्याएं नहीं पता है। क्या नहीं पता हमें? संख्याएं नहीं पता है, लेकिन ये पता है कि उन दोनों संख्याओं का अनुपात है सात और तीन, सात और तीन। फिर इन्होंने कहा मान लीजिए जो हमारी x संख्या है या y संख्या है उसमें हम दो जोड़ देते हैं तो हमारा जो नया अनुपात होता है दो एक होता है। इसका सॉल्यूशन जब हम निकालेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा टू वाई, ठीक है, और टू हमारा इधर गया तो क्या हो जाएगा प्लस प्लस इधर माइनस, तो क्या हो जाएगा आपका plus x equal to two y plus two. ये हमारा दूसरा समीकरण बना। सेम ऐसे ही समीकरण एक और दो को जब हम बिठाएंगे, यानी क्या यहाँ पे हमारा निकला टू वाई प्लस टू, ठीक है, by y equal to seven by three. Seven by three कहाँ से, हमारी पहली संख्या का जो अनुपात है दोनों संख्याओं का सात तीन हमने बताया था। फिर सेम जब भी हमें इनका मल्टीप्लाई करना होता है ऐसे मल्टीप्लाई क्रॉस सेक्शनल यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं, इस चीज का ध्यान रखिए। सेम ऐसे ही इन दोनों का क्रॉस होगा तो ही यहाँ पर इस तरीके की संख्या आएगी, ठीक है, आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो इस तरीके इसका जब हम सॉल्यूशन निकालेंगे तो x plus y, y संख्या निकली हमारी x सिक्स और x जो निकली है वो फोर्टीन निकली है, तो हम टोटल करेंगे क्योंकि जोड़ बताना था तो सही आंसर ट्वेंटी। ऐसे क्वेश्चन के लिए जो बेसिक मैथ है उसकी जितनी ज़्यादा हो सके आप लोग प्रैक्टिस करिए, क्योंकि उसी से ही आपके ये जो रेशियो वाले क्वेश्चन है वो आप सॉल्व कर पाएंगे, क्योंकि डीआई में भी ऐसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, आगमनात्मक तर्क में परिसर की सच्चाई यह नहीं दर्शाती है कि निष्कर्ष असत्य होना चाहिए। यदि अतीत में कुछ बार बार हुआ है तो यह अत्यधिक संभावना बनाता है कि वही चीज भविष्य में उन्हीं परिस्थितियों में फिर से होगी, लेकिन यह हमेशा सुनिश्चित नहीं करती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, चलिए देखिए सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन, दोनों सही हैं और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। आगमनात्मक तर्क में परिसर की सच्चाई ये नहीं दर्शाती है कि निष्कर्ष सत्य होना चाहिए, लेकिन यदि अतीत में कोई चीज बार-बार हुई है तो उसके बार-बार होने की संभावना उन्हीं परिस्थितियों में फिर से हो सकती है, लेकिन यह हमेशा सुनिश्चित नहीं भी करती है, ठीक है, तो दोनों ही चीजें सही हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, ऐसे स्टेटमेंट असर्शन रीजन के सबसे ज्यादा क्वेश्चंस होंगे आपके एग्जाम में। National education policy higher education से ये क्वेश्चन। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में उच्चतर शिक्षा प्रणाली में विघटनकारी प्रौद्योगिकियों के व्यापक प्रयोग का पूर्वानुमान लगाया गया है। स्टेटमेंट टू, राष्ट्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी मंच से शिक्षा प्रणाली में विघटनकारी प्रौद्योगिकियों को एकीकृत करने की रूपरेखा तैयार करने की अपेक्षा की गई है।
सही आंसर ऑप्शन नंबर वन। थोड़ा इसके बारे में डिटेल भी आप लोग पढ़ लीजिए, दोनों ही चीजें सही हैं। चलिए, राष्ट्रीय शिक्षा नीति में उच्चतर शिक्षा प्रणाली में विघटनकारी प्रौद्योगिकी के व्यापक प्रयोग का पूर्वानुमान लगाया गया है। राष्ट्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी मंच से शिक्षा प्रणाली में विघटनकारी प्रौद्योगिकी को एकत्रित करने की रूपरेखा तैयार करने की अपेक्षा की गई है। एनईटीएफ राष्ट्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी फोरम, इसका फुल फॉर्म। शिक्षा संस्थान, राज्य, केंद्र सरकारों और अन्य हितधारकों नवीनतम ज्ञान अनुसंधान के साथ साथ अवसर प्रदान करने के लिए प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी को एकीकृत करने, तैनाती, प्रौद्योगिकी के उपयोग पर निर्णय लेने की सुविधा भी प्रदान करता है। इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, सूक्ष्म जीवियों के द्वारा मुख्यतः नियंत्रित स्थितियों में जैविक सामग्री के वातापेक्षी अवक्रमण को कंपोस्टिंग कहते हैं। कंपोस्ट क्या होता है? खाद होती है। तो कंपोस्टिंग प्रक्रिया में वृहद और सूक्ष्म जीवियों दोनों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इसको थोड़ा मैं जूम करके दिखा देती हूँ आप लोगों को। क्वेश्चन पढ़ लीजिए फिर आप आंसर दीजिएगा। एनवायरमेंट से जुड़ा ये क्वेश्चन आपके सामने, कंपोस्टिंग क्या है ये चीज पूछी गई है यहाँ पे। देखते हैं इसके सही आंसर को। ऑप्शन नंबर बी, बी होगा, बी नहीं होगा भाई, दोनों ही सही होंगे ऑप्शन। इसको बी को आप लोग थोड़ा सा हटा लीजिएगा, ठीक है। ऑप्शन वन ही सही है और वन में क्या है कि ये दोनों ही सही हैं। सूक्ष्म जीवियों और मुख्यतः नियंत्रित स्थितियों में जैविक सामग्री के वातापेक्षी अवक्रमण को कंपोस्टिंग कहते हैं। बिल्कुल सही बात है भाई, खाद कैसे बनती है? कंपोस्टिंग प्रक्रिया में वृहद और सूक्ष्म जीवियों दोनों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, वही खाद बनाने में हेल्प करती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, कौन सा भौतिक पर्यावरणीय कारक बातचीत के दौरान संचारकों के व्यवहार को प्रभावित करता है? भौतिक यानी फिजिकल, ऐसा कौन सा फिजिकल एनवायरनमेंट फैक्टर है जो कि कम्युनिकेशन जब करते हैं तो उसमें बाधा पहुंचाता है? फिजिकल पूछा गया है environment. Question number thirty six, smiling face, melodious voice, temperature, lightning condition, loud noise.
चूज कहाँ से करना है, इसमें से आपको आंसर करना है। सही आंसर आपका यहाँ से आएगा, ठीक है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का, यानी option number C, option number D और ऑप्शन नंबर ई। ये तीनों ही भौतिक पर्यावरणीय कारक बातचीत के दौरान संचारकों के व्यवहार को प्रभावित करते हैं। भौतिक संचार एक ऐसा रूप है जहां प्रतीकों, संकेतों, इशारों का उपयोग किया जाता है। मौखिक संचार के विपरीत जिसमें सुनने के लिए ध्वनि और कान का उपयोग शामिल होता है, शारीरिक संचार को देखने के लिए आंखें, इशारे, शरीर के अन्य हिस्सों का उपयोग भी शामिल होता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का सही आंसर हो गया तापमान कैसा है, प्रकाश की स्थिति कैसी है, लाउड नॉइज, तीनों चीजें आएगी आपके इसके अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर 37, भारतीय संचार संप्रेषण की अवधारणा मानव अनन्यों यानी कि इंटरेक्शन की अगर हम बात करें कि केंद्रितता पर आधारित है। Indian communication concept is based on the centrality of in human interaction, illusion, language, one sidedness या कैथरेसिस। सही आंसर है इल्यूजन यानी कि भ्रांति। संचार सूचनाओं के आदान प्रदान की प्रक्रिया है। सूचना को शब्दों, आवाज के लहजे, चेहरे के भाव, शारीरिक भाषा के रूप में संप्रेषित यानी कैसे भी हम कर सकते हैं कम्युनिकेशन। जब हम कम्युनिकेशन की बात करते हैं तो भारतीय इंडियन कम्युनिकेशन में जो ह्यूमन इंटरेक्शन होता है तो भाषा की केंद्रितता पर आधारित होता है। तो भाषा की केंद्रितता पर आधारित होता है कि भ्रांति पे? सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, भाषा। किस तरीके की भाषा का हम यूज कर रहे हैं। संप्रेषण एक पारस्परिक क्रिया है जिसमें एक पक्ष संदेश का संप्रेषण करता है और दूसरा पक्ष उस संदेश को ग्रहण करता है। तो इसी तरीके के जो भी डाउटफुल वाले क्वेश्चन हो, जहां पर भी आपको लगता है कि नहीं हमें यहाँ पर इस क्वेश्चन पे ध्यान देना है, वहां पर उस ऑप्शन को देखिए। किसी भी क्वेश्चन में आप क्रॉस चेक जरूर करिए, क्योंकि हो सकता है कि बुक में गलत दिया हो या हो सकता है गूगल पे गलत दिया हो, बट जब काफ़ी लोग उस चीज़ पे सर्च करते हैं तो वहाँ पर उस चीज़ का जो राइट आंसर होता है वो हमारे सामने आ जाता है। तो आप लोगों को जिस भी क्वेश्चन में लगे कि नहीं ये डाउटफुल है या इस चीज़ पे हमें ध्यान देना है, तो उस चीज़ को ज़रूर कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 38, साइमन आयोग कमीशन ने, साइमन आयोग यानी कमीशन ने शिक्षा संबंधी एक समिति गठित की थी, उसे निम्न में से क्या माना जाता था? विश्वविद्यालय समिति, प्रांतीय समिति, सहायक समिति या संघीय समिति?
क्वेश्चन नंबर 38 सही आंसर है ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर सी, सहायक समिति। साइमन आयोग ने शिक्षा संबंधी एक समिति गठित की थी, उसे हार्टोग समिति भी कहते हैं और सहायक समिति भी कहते हैं। साइमन कमीशन का गठन भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड इरविन के कार्यकाल के दौरान हुआ था। 1927 में भारत में संवैधानिक सुधारों के अध्ययन के लिए यहाँ पर इसका जो है गठन किया गया था। 3 फरवरी 1928 में ये भारत आया और भारतीय आंदोलनकारियों ने साइमन कमीशन वापस जाओ के नारे लगाए और जमकर इसका विरोध किया। तो इसे हार्टोग कमेटी और सहायक कमेटी भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 39, भूभरण स्थलों में दबाए जाने के बाद भी ठोस अवशिष्ट ऊर्जा प्रदान कर सकता है। सॉलिड वेस्ट, वेस्ट से क्वेश्चन आ रहा है इस समय, कंपोजिट से क्वेश्चन आ रहा है, ये टॉपिक पढ़ने वाले हैं, ठीक है। दबाया गया अपशिष्ट प्राकृतिक गैस उत्पन्न करता है जिसे प्राप्त करके जलाया जा सकता है। सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर वन दोनों ही सही है। भूभरण स्थलों में दबाए जाने के बाद भी ठोस भूभरण स्थलों में दबाए गए अवशिष्ट पदार्थ क्या उत्पन्न करते हैं? मीथेन, जिसे प्राप्त करके ईंधन के रूप में भी जलाया जा सकता है। तो ये दोनों ही चीजें सही हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, नंबर सीरीज है, आपको बताना है इस क्वेश्चन का सही आंसर। सेवन फाइव वन जो है वो माइनस में है और नीचे आप देखिए वन लिखा हुआ है, वहीं पर अगर आप सेवन ट्वेंटी थ्री देखें वो प्लस में जा रहा है। इसके बाद आपको पूछा गया है नेक्स्ट टर्म क्या होगा। जल्दी से इस क्वेश्चन का आप लोग सभी लोग आंसर करिए। जूम करते हैं इस क्वेश्चन को, आंसर करिए इस क्वेश्चन का, देखते हैं कौन फास्ट और सबसे एक्यूरेट आंसर करता है इस क्वेश्चन के लिए। Option A 42, option number B 55, option number C 87, option number D 95। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। कैसे निकला है ये क्वेश्चन देख लीजिए। डिफरेंस देखा गया 2 4 8 16 32, क्या हुआ है, मल्टीपल होता गया है यहाँ पे।
ठीक है, क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो रही हो तो ऐसे क्वेश्चन के लिए एक बार खुद से करके देखिए, क्योंकि हो सकता है आपका जो आंसर हो या जो आपकी ट्रिक हो वो ज़्यादा बेटर हो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 41, साहित्यिक चोरी से संबंधित यूजीसी विनियम 2018 के अनुसार किसी संकाय सदस्य को एक वार्षिक वेतन वृद्धि न दिए जाने का दंड दिया जाएगा यदि वो अनुसंधान प्रकाशन प्रस्तुत करने में निम्नलिखित में से किस स्तर की साहित्यिक चोरी करता है। कितने साहित्यिक चोरी के लेवल हैं? चार हैं, आपको पता है। तो आपको ये पूछा गया है एक एग्जाम्पल देके कि अगर किसी को एक वर्ष का वार्षिक वेतन ना दिया जाए, उसको दंड दिया जाए, तो क्या कहा जा सकता है कि अनुसंधान प्रकाशन प्रस्तुत करने में किस तरीके की साहित्यिक चोरी वो करता होगा। सही आंसर है लेवल जो है इसका क्या होगा, टू होगा। पहली बात, शून्य स्तर में चार तरीके के लेवल है इसमें। शून्य स्तर में दस से पर, दस परसेंट तक की, जीरो से टेन परसेंट तक की समानता, थोड़ी बहुत समानता है, कोई दंड नहीं होता है। प्रथम स्तर में दस प्रतिशत से चालीस तक समानता, चालीस से साठ और साठ प्रतिशत से अधिक में तृतीय स्तर आ जाता है। साहित्यिक चोरी किसी अन्य द्वारा किए गए कार्य किए द्वारा किए गए कार्य, विचार, उपाय या शैली आदि की नकल करते हुए मौलिक कृति के रूप में प्रकाशन करना साहित्यिक चोरी तब मानी जाती है जब हम किसी के द्वारा लिखे गए साहित्य को बिना उसके संदर्भ दिए अपने नाम से प्रकाशित करते हैं। यूजीसी अधिसूचना 2018, अधिसूचना कौन सी है? 2018 के अनुसार साहित्यिक चोरी को परिभाषित करने की प्रयोजनार्थ उसकी गंभीरता के बढ़ते क्रम में साहित्यिक चोरी को चार स्तरों में मापा जाता है। किसी संकाय सदस्य को एक वर्ष तक का वार्षिक वेतन वृद्धि न दिए जाने का दंड दिया गया है तो वो अनुसंधान प्रकाशन प्रस्तुत करने में द्वितीय स्तर की साहित्यिक चोरी करता है। क्वेश्चन नंबर 42, कौन सा संप्रेषण या कम्युनिकेशन या संचार के एक भाग के रूप में संकेत विज्ञान को स्थापित करने वाले अग्रणी लेखकों में से एक है? सेमियोटिक्स, संकेत विज्ञान, साइन लैंग्वेज, साइन करते हैं ना, साइन लैंग्वेज जो होती है, संकेत विज्ञान को स्थापित करने वाले लेखकों में से एक है option number D John Locke. John Locke की संप्रेषण संचार के एक भाग के रूप में संकेत विज्ञान, जिसे हम सेमियोटिक्स भी कहते हैं, को स्थापित करने वाले अग्रणी लेखकों में है। सेमियोटिक संकेतों और प्रतीकों का सिद्धांत और अध्ययन है, जहां विशेष रूप से भाषा के तत्वों संचार की अन्य प्रणालियों के रूप में सेमियोटिक्स के सामान्य उदाहरणों में ट्रैफिक संकेत, इमोजी, इलेक्ट्रॉनिक संचार उपयोग किए जाते हैं। मान लीजिए इमोजी अगर हम किसी को भेज रहे हैं, इमोजी बना के हम किसी को भेज रहे हैं, तो वो किसके अंतर्गत आएगा? आपका संकेत विज्ञान के अंतर्गत आएगा, साइन लैंग्वेज जिसे हम कह सकते हैं, इमोजी कह सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर 43 फैलेसी से क्वेश्चन लॉजिकल रीजनिंग से। निम्नलिखित कथन में कौन सा तर्क दोष है कि वे लोग जिनमें विनम्रता का भाव है उनमें सौंदर्य बोध नहीं होता है, क्योंकि जिस व्यक्ति में सौंदर्य बोध होता है उनमें विनम्रता होती है। Fallacy of equivocation, begging the question, fallacy of composition, hasty generalisation. सही आंसर है ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर बी, आत्मश्रय दोष। जिस कथन की सत्यता को सिद्ध करना हो और उसे आधार वाक्यों में पहले ही सत्य स्वीकार कर लिया गया वो आत्मश्रय दोष कहलाता है। जिस बात को सत्य किया जाना है उसे सत्य सत्य सिद्ध करने से पहले ही सत्य मान लेना, जैसे कि वे लोग जिनमें विनम्रता का भाव है उनमें सौंदर्य बोध नहीं होता है, ये पहले ही डिसाइडेड है। तो क्योंकि जिस व्यक्ति में सौंदर्य बोध होता है उनमें विनम्रता भी होती है, तो पहले ही इसका आंसर इन्होंने जो सत्य है उसे स्वीकार कर लिया, इसलिए यहाँ पे क्या होगा, आत्मश्रय दोष होगा। क्वेश्चन नंबर 44 गवर्नमेंट स्कीम से जुड़ा क्वेश्चन। सुरक्षित, सरल, तत्काल डिजिटल भुगतान को सुगम बनाने वाली यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई पर आधारित निम्न में से कौन सा भारतीय मोबाइल भुगतान ऐप है जिसे भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम ने विकसित किया है? माई जीओवी, उमंग, भीम, फोन पे। इनके फुल फॉर्म भी आएंगे एग्जाम में, इन सब के फुल फॉर्म भी आएंगे। आप लोगों से रिक्वेस्ट है इनके फुल फॉर्म और डिटेल जरूर पढ़ लीजिए। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, भीम। सुरक्षित, सरल, तत्काल डिजिटल भुगतान को सुगम बनाने वाले यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यूपीआई का full form unified payments interface पर आधारित भीम एक भारतीय भुगतान मोबाइल भुगतान ऐप है जिसे भारतीय भुगतान निगम ने विकसित किया है। क्वेश्चन नंबर 45 मैथमेटिकल क्वेश्चन आपके सामने। सत्तर रुपए लीटर कीमत वाले अठारह लीटर दूध में कितना निशुल्क या जल मिलाया जाए, जल कितना मिलाएं कि मिश्रण की कीमत सात साठ रुपए प्रति लीटर हो जाए। दो लीटर, तीन लीटर, चार लीटर या पांच लीटर। देखिए इसका सही आंसर। इन्होंने कहा है कि सत्तर लीटर है अगर दूध, मान लीजिए सत्तर लीटर है, उसमें अठारह लीटर दूध में सत्तर प्रति लीटर कीमत वाले अठारह लीटर दूध में कितना जल मिलाएं कि वो साठ लीटर हो जाए, into eighteen plus x. Same जैसा कि मैंने आपको बताया है, इसका सॉल्यूशन निकालना है आपको, मल्टीप्लिकेशन करना है। Sixty x equal to one eighty, x की वैल्यू निकालेंगे तो कितनी हो जाएगी, तीन लीटर।
ठीक है, यहाँ पर ध्यान से देखते चलिए, यहाँ पे इस क्वेश्चन का सही आंसर तीन लीटर। अब ये पीडीएफ आपको मिलेगी कहाँ से? ये पीडीएफ आपको हमारी Website से कलेक्ट करनी है। अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हों या किसी भी क्वेश्चन में कोई भी आपकी क्वेरी हो, कोई डाउट हो, तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या हमारे Telegram पर भी आप अपने क्वेश्चंस को बता सकते हैं। Website पे आप ये लोग, ये ले सकते हैं इस पीडीएफ को, लिंक आपको अवेलेबल हो जाएगी कम्युनिटी पोस्ट पर भी, साथ ही इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर भी। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you. और इसका डीआई और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरा का पूरा अवेलेबल हो जाएगा।